हेलो एवरीवन, मैं हूँ Meera patel और आप देख रहे हैं Meera Patel's flavour and taste. तो मैं लाई हूँ आज आपके लिए suran ki sabji, जो कि हमने paneer style में बनाई है। तो आज हम बनाएंगे इसको paneer style में, बहुत ही अच्छी और बहुत ही मज़ेदार बनती है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखिएगा और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए, जिससे कि आपके पास मेरे नोटिफिकेशन वीडियोस के आते रहे। तो हमने ले लिया है 100 ग्राम सूरन। मैंने इसको कट करके अच्छे से वॉश कर लिया था। मैंने पनीर के साइज़ में कट किया है। हाथ में तेल लगाकर ही कट कीजिए, क्योंकि इससे खुजली भी होती है हाथ में। तो मैंने अच्छे से इसको कट करके वॉश कर लिया है। तो सूरन जो लोग नहीं खाते हैं अगर इस तरीके से, तो वो हर बार इसी सब्ज़ी को बनवा कर खाएंगे। तो सच में ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो प्लीज़ बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो अभी हम ले लेंगे थोड़ा सा बेसन। तो बेसन से हमें इसको कोट करना है, तो हम इसमें थोड़ा सा बेसन डालेंगे। बेसन अगर हमें कम लगेगा तो, तो हम बाद में फिर से थोड़ा सा और डालेंगे। तो इसमें डालेंगे taste के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। तो अभी हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। चम्मच से मैं अच्छे से मिला नहीं पा रही हूँ, तो मैं अभी इसे हाथ से मिलाएंगे। तो हाथ से बहुत अच्छे से मिल जाता है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके हम दो-दो बूंद पानी छींटा मार के इसको अच्छे से कोट करेंगे। अच्छे से इसको कोट कर लेना है, सूरन हमारा अच्छे से कोट हो जाए। तो देखिए कोट हो गया है अच्छे से। तो अभी हम चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या मसाला पड़ेगा। तो मैंने ले लिया है एक टमाटर और 3-4 हरी मिर्च ली है मैंने, और मैंने ह-, हरा धनिया लिया है आधा कप और अदरक लिया है 1 इंच टुकड़ा, और मैंने लहसुन फाड़ कर कट किए हैं इसलिए ज़्यादा लग रहे हैं। मैंने 10-12 कलियाँ ली है और एक प्याज ली है छोटी सी। इसको हमें अभी पीसना है, तो अभी इसको हम साइड में रखेंगे। और मैंने लिया है 3 छोटी-छोटी प्याज बारीक चॉप करके, तो इसको भी हम तड़के में भी डालेंगे। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस को कर लिया हमने ऑन और अभी रख देंगे हम इस पर कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे हम खाने वाला मीठा तेल। तो अभी हमें फ्राई करने हैं, जो हमने अभी सूरन कोट करके रखे हैं उसी के लिए हमें तेल गरम करना है। तेल हमारा लगभग हो गया है गरम, तो अभी डालेंगे हम वही कोट किए हुए सूरन। तो हमें अभी थोड़े-थोड़े करके, मतलब 2 बार में हम इनको फ्राई करेंगे, एक साथ हम नहीं डालेंगे, नहीं तो सब चिपक जाएंगे। तो हमें अभी इसको अच्छे ऐसे चलाना नहीं है, इसको मतलब ऐसे ही छोड़ देना है। एक तरफ से जब ये फ्राई हो जाएंगे तब हम इन्हें चेक करेंगे। तो लगभग एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं, तो अभी हम इसको अच्छे से चला के फ्राई होने तक का वेट करेंगे।
तो बस लगभग ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया और कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं। जैसे पनीर पनीर फ्राई करते हैं ना, ऐसे ही पनीर जैसे लग रहे हैं। कोई देख के कहेगा भी नहीं कि ये पनीर है कि सूरन है। तो कितना अच्छा कलर आया और फ्राई हो गए हैं हमारे ये सूरन। तो अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम इनको दोबारा से जो हमने बचा के रखे थे ना तो उसको भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे जैसे हमने इसको फ्राई किया है। तब तक के लिए हम अपना मसाला पीस लेते हैं, जब तक ये फ्राई हो रहे हैं। तो मैंने लिया है एक कप हरा धनिया और ये छोटी सी प्याज मैंने दिखाई थी आपको, और अदरक डाल दिया है इसमें और लहसुन डाल दिया है और एक टमाटर। और अभी हम इसमें तीन चार हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा हमने जीरा डाला है और अब हम इसे पीस लेंगे। तो हमें एकदम बारीक फाइन करके पीसना है। देखिए, ये हरे रंग का मसाला ज़रूर दिख रहा है, बट इसकी ग्रेवी एकदम रेड कलर में बनेगी। तो हरा मसाला पीस के बहुत ही अच्छा flavour आता है सब्ज़ी में तो आप ऐसे ज़रूर ट्राई करना। तो लगभग ये भी हमारे फ्राई हो चुके हैं। तो इनको भी हम निकाल लेंगे, क्योंकि हमें ग्रेवी में भी इनको पकाना है तो हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। इसको फिफ्टी परसेंट ही पकाना है। तो उसी तेल में हम अपने खड़े मसाले डाल देंगे। तो मैंने आपको खड़े मसाले नहीं दिखाए थे तो अभी दिखा देती हूँ। दो मैंने तेज़ पत्ता ली है और दो सूखी लाल मिर्च ली है और कड़ी पत्ते लिए हैं थोड़े से और थोड़ी सी मैंने काली मिर्च, दो हरी इलायची और दो दालचीनी और दो लौंग ली है। तो इन खड़े मसालों को भी हम पका लेंगे तेल में। तो जब ये चटकने लगे तभी हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। तो हींग का flavour बहुत अच्छा आता है, आप हींग में हींग ज़रूर डालिए सब्ज़ी में। तो मैंने जो बारीक की हुई चॉप प्याज रखी थी चॉप करके, वो भी इसमें डाल दी है। तो प्याज को हमें अच्छे से लाल कर लेना है। प्याज जब तक लाल हो रही है तब तक हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने कटोरी ली है, कटोरी में मैंने डाल दिया है एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच मैंने नमक डाला है taste के अकॉर्डिंग और हल्दी और धनिया पाउडर भी डाल दिया है मैंने। अभी मैं किचन किंग मसाला डाल रही हूँ। मैंने एक चम्मच किचन किंग मसाला डाला है। किचन किंग का बहुत ही अच्छा flavour आता है, तो आप किचन किंग मसाला ज़रूर डालिए। और इसको पानी डाल के हम थोड़ा सा घोल बना लेंगे। ऐसा करने से हमारे मसाले जलेंगे नहीं और बहुत अच्छे से फ्राई भी हो जाएँगे। तो मसालों का हम घोल बना के रख लेंगे साइड में। देखते हैं प्याज हमारी लगभग लाल हो चुकी है। अभी हम मसाले डाल देंगे। थोड़ा सा पानी और डाल देंगे।
और अच्छे से इनको चला लेंगे। ऐसा करने से मसाले हमारे जलते नहीं हैं और बहुत अच्छा taste आता है तो घोल कर ही मसाला डालें। तो अभी हम डालेंगे इसमें अपना हरा मसाला जो हमने पीस के रखा था। हरे मसाले को भी अच्छे से मिला देंगे और इसको अच्छे से ढक कर पकाएँगे पाँच मिनट तक। जब तक कि ये पक पक नहीं जाता है अच्छे से, तब तक हम इसको ढक के रखेंगे। तो प्लीज़ अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए। तो हमारा मसाला देखिए कितना अच्छा पक गया है और कितना अच्छा कलर आ गया है। तो अभी ऐसा लग रहा था हरा हरा, अभी कलर कितना अच्छा है, एकदम रेड कलर। तो आप ऐसे ज़रूर ट्राई करके देखना। तो अभी दो मिनट के लिए और हम ढक देते हैं क्योंकि मसाला ऊपर उछल रहा है, तो ढक देंगे तो वो अच्छे से वो पक जाएगा। तो दो मिनट हो चुके हैं। मसाला देखिए लगभग हमारा पक चुका है और कलर भी बहुत अच्छा आया है मसाले में। अभी मसाला हमारा हो गया है तो अभी हम फ्राई किए हुए अपने सूरन डाल देंगे। बहुत लोग इसको जिमीकंद भी बोलते हैं, jimikand के नाम से भी जानते हैं। तो हमारे यहाँ तो इसको सूरन बोलते हैं। अभी हम गर्म पानी डालेंगे। कोई भी सब्जी हो, कढ़ाई में अगर आप बना रहे हो खाना तो गर्म पानी ही डालिएगा, नहीं तो सब्जी का taste ख़राब हो जाता है। ठंडा पानी डालने से सब्जी का taste ख़राब हो जाता है। तो आप इसमें गर्म पानी उबाल कर ही डालिए, उसका taste और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो हमने इसको ढक दिया, ढक करके पकाएंगे। तो लगभग हमारी सब्जी को पंद्रह मिनट हो गए हैं और हमारी सब्जी लगभग पक चुकी है। तो मैंने आपको लॉन्ग में नहीं दिखाया है वीडियो, शॉर्ट में दिखाया है। तो मैं लॉन्ग वीडियो करना नहीं चाहती थी, इसलिए मैंने फटाफट से आपको दिखा दे रही हूँ। तो हमारा सूरन भी बहुत अच्छे से पक गया है। तो इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का flavour बहुत ही अच्छा आता है, आप ज़रूर डालें। और इसको अच्छे से हम चला देंगे और उस पर डाल देंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया। तो लगभग हमारी सब्ज़ी पक चुकी है और देखिए कितना अच्छा कलर आया है सब्ज़ी में, बहुत अच्छा कलर आया है और सब्ज़ी बहुत ही खाने में टेस्टी बनती है। तो आप ऐसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और साइड में जो बेल आइकन है ना, उसको भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको मेरे नई नई रेसिपीज़ की वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो हम सब्ज़ी को निकाल लेंगे एक बाउल में।
अगर आप ऐसे बनाएंगे ना सब्ज़ी तो बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें ऐसे। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है, कितनी अच्छी लग रही है। ऐसा लग नहीं रहा है कि ये suran ki sabji है। कोई भी देखकर यही कहेगा कि ये पनीर है, लेकिन उसको खाने के बाद ही थोड़ा सा taste पता चल जाएगा। बट खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो जो नहीं खाते हैं वो भी इसको ungliya chat chat कर khayenge। तो प्लीज़ आप इसको ऐसे ही बनाइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.